जिहार का च्छाट पूजा महान पूजा होता है होता है ना तो चलिए फिर दुबाद से बात दे दिये तो चलिए आगे चलते हैं दोस्तों आसकर के खरना के दीन और ये परसाथ बहुत लोग को नसीब नहीं होता है मगर आप दिल्ली से चलकर हमारे गाउ में आए हैं तो बहुत ही अच्छा और कल जो सजावट होगा वो भी काफी आपको अच्छा रहा है बहुत संदर सजावट किया जाए जाए है तो दोस्तों महान चट पूजा बहुत ही अच्छा नियम है जो परसादी घर-घर में जाकर परसादी खाना और लोग बुलाते हैं कि आप हमारे यहां आईए आप हमारे यहां आईए और परसाद को ग्रहन कीजिए हटी मया का परसाद जो आज खरना के दिन हम लोग जो हमारे दोस्त हैं या दोस्त नहीं है जान पहस्तान के भी है उनके ही हम लोग जा रहें दोस्तों तो चली आगे करें ग्रहाण करेंगए और यह हमारे दोस्त लोग हैं, यहां सर भी हैं, गाइज इस रूम का जो सलावट है, जो काफी है बेहतरीन है, तो गाइज अभी आ गए हैं दूसरे घर में परसादी खाने के लिए, यहां पर आने के बाद एक छोटा सा जो बच्चा है, जो यहां पर परसाद बित्रन कर रह है आप्चा है, है न, तो सबसे पहले कि असिवाद लेना बहुत ही जरूरी होता है, और इस तरह से चलिए, हम अभी दूसरा घर हुआ है अभी कई घरों में जाना है, है न, क्युमकि विहार का छाथ पूझा, महान पूझा होता है, होता है न, तो चलिए फिर दूसरे आए चलते हैं दोस्तों और दोस्तों ये मेरा इसरा घ्णर होगा जहां पर हम परसाथ खाने के लिए हो और है इधर भी है चाचा जी आप इधर हमारे आमीत भाई और इधर भी हमारे भाई साहव हैं तो यहां पर आएंगे परसाद ग्रहन करने के लिए तो कुछ अलग होना चाहिए क्यूंकि वबरा कर जो छट पूजा होता है काफी अलग होता है कुछ कहना चाहते हैं आप छट पूजा की हर्दिक सूपकामनाएं चलिए जय चचबी अब आगे देखते हैं के दोस्तों यह मेरे चौफा घर हुआ और यह हमारे बड़ भया पंकज अब इनके अहां परसाद के लिए जा रहे हैं तो चलिए चलते हैं आगे अर दोस्तों एक मेरी बहुत थीक सुन्दर सी प्यारी से स्टुडेंट है यहां अब आगे चलते हैं अब आगे चलते हैं आपको यहां हमारे परम्मीत दोस्त मिलेंगे उपर चड़ते समय मेरा एक च्टुडेंट मिल गया है इससु कहा जा रहे है राधा के पास प्रसाद लेकर ना चले जाए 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 अब चाची जी आंगे हैं अब इनको भी पैर चुके परनाम करते हैं, समझें, अब चलिए आगे चलते हैं परसाद खाने के, यहाँ पर ही मोबाइल देख रही है, काटून मिल देख रही है, क्या देख रही है हो, आए हाथी वाला, पता नहीं क्या देख रही है, और यहाँ पर हमारे जो दोस्त हैं, राजेस जी आगे हैं, दिखिए काफी लंबे चोड़े हैं, यहाँ पर उसके बाद उन्हों प्रसाद ग्रहन करेंगे, इधर दिखिए हां सराय दात निकाल कर, इस्सू, यहाँ फरकाइस, यहाँ पर सबसे बड़ा मेरे साथ धोगे बाजी हुआ, यहाँ दो-दो मीत्र मे मेरे बैठे हुए हैं, मगर बोल नहीं रहे हैं, क्योंकि मैं बलोग बना रहा था अभी तो, परसाद इन लोग ग्रहन कर रहे हैं, तो चलिए दोस्तों, हम भी ग्रहन करते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं, यह हमारे दोस्त का बेडरूम है, जैसे कि आप देख सकते ह मैं आपको दिखा भी दे रहा है, यह देख लीजी यह, चलिए दोस्तों, आगे चलते हैं, गाइस यह हमारे एक हमारे गुरू जी हैं, और एक हमारे दोस्त, अब यहां हम लोग जा रहे हैं परसाद खाने के लिए, उसके बाद दोस्त के भगना तो मेरे भी भगना ही एजुकेशन बहुत ही अच्छा चल रहा है पड़ा साथ बता दिजिए सबको नमस्कार आज इसमा पर्व छट के लिए सब सब को बजाईयां ये हमारे छित्र हमारे राजी के बिहार बिहार जार करने बहुत मानने पर्व है और इसको ये चाहते हैं कि इसको और भी ताज जनम घ्लावत आए वहां बहुत कम लोग को पता है इसको परफ के बारे में बागे बनाई बहुत तारे तो दोस्तों एक परफ जो है मतलब एक दिली के रहने वाले हैं तो इनको इतना पता नहीं है मगर यह परफ जो है से पूरे 20 वमें धीरे-धीरे बिक्यात हो रहा है और इधर एक और है उनको भी परनाम कर लेते हैं क्योंकि जो भी बड़े हैं उनको परनाम जरूर करना चाहिए तो चलेए दोस्तों आगे चलते हैं परसा इहां ग्रहन करके आपको यहां बिहार में कैसा लग रहा है और यह जो आप परसाद खा रहे हैं हासकर के खरना के दिन और यह परसाद भूट लोग को नसीव दोने ही होता है तो सजावट होगा वह झा अखल पर देखने को आगे चलते हैं अभी हम सामने वोला घर के पास गए थे यानि इधर और उसके बाद अब हम गुरुजी के घरें में जा रहे हैं तो चलिए और गाइस अभी हमारे साथ मुन्ना जी भी आ गया है यहां हम लोग प्रसाद को ग्रहन करेंगे और यह उधर भगना भगना भी है ग आज़ा है और जाएंतर आप आपाज है और हम लोग यहां पर यहां पर हम लोग सारे अदूल ठादी खाल चुके हैं और यहां पर देखिए हमारे आं पर जो काम पेलक दिल्कुल अभी सजायी जा रहा है चलिए गुड नाइट दोस्तों बाई-बाई है गाइस मेरे पापा को चैनल को लाइक कॉमेंट सस्क्राइब जरूर करें बड़े को परनाम छोटे को सूप प्यार और माता पीता का असिवाद मैं बिहारी बाबु हैमराज और आप हमारे साथ दिल से जुड़े रहें दोस्तों क्योंकि मैं आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे विडियो लाता रहूंगा दोस्तों